Pathetic Fallacy, इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। The act of describing animals and things as having human feelings, यानी जानवरों और वस्तुओं को मानवीय भावनाओं से युक्त दिखाना। इसका यूज लिटरेचर और आर्ट में किया जाता है और ये इसका मीनिंग है, यानी कि पथेटिक फैलेसी का मीनिंग है। ये आप इसे नोट कर लीजिएगा, इसे पढ़ लीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। सो गाइज, आज हम बात करने वाले हैं पथेटिक फैलेसी के बारे में, जिसका हिंदी में मतलब होता है निराशाजनक धोखा, यानी कि भ्रम। पथेटिक फैलेसी और Personification एक ही फैमिली से बिलोंग करते हैं, यानी कि ये एक ही सिक्के के दो पहलू होते हैं। दोनों का मतलब कुछ हद तक सेम ही होता है, यानी कि, अ, ये कह सक-, कह सकते हैं कि 50% इनका जो मतलब होता है, मीनिंग होता है, सेम होता है। लेकिन ये जो पथेटिक फैलेसी होता है ये एक literary term है और ये जो Personification है, this is a figure of speech. आप सभी को पता होगा Personification के बारे में कि ये एक मानवीकरण अलंकार होता है, जिसमें पोएट अपनी फीलिंग्स को, अ, नेचुरल ऑब्जेक्ट्स के द्वारा दिखाता है, प्रस्तुत करता है। और पथेटिक फैलेसी में सेम यही कंडीशंस होती हैं, ठीक है। तो इसमें भी पोएट अपनी फीलिंग्स को नेचुरली ऑब्जेक्ट, नेचुरल ऑब्जेक्ट के द्वारा हमारे सामने प्रस्तुत करता है, लिटरेचर में उतारता है। इसका यूज लिटरेचर और आर्ट में किया जाता है पथेटिक फैलेसी में। तो आखिर फिर दोनों में अंतर क्या होता है जब दोनों एक ही फैमिली से बिलोंग करते हैं? तो आइए देखते हैं कि इसमें अंतर क्या होता है।
फुल इंफॉर्मेशन देने की कोशिश करेंगे गाइस, पूरी वीडियो देखिएगा और होप कि आपको समझ में आएगी। तो इसके अंतर को देखने के लिए हमें समझना पड़ेगा, कुछ एग्जाम्पल्स देखने पड़ेंगे। सो गाइस, इन दोनों में बहुत ही ज़्यादा, बहुत बड़ा अंतर नहीं होता है, बहुत ही बारीक डिफरेंट होता है दोनों के बीच में। तो जो पथेटिक फैलेसी होती है इसमें फीलिंग्स डाली जाती हैं, नेचुरल ऑब्जेक्ट में फीलिंग्स डाली जाती हैं, नॉट वर्क। मीन्स जो नेचुरल ऑब्जेक्ट होता है इसमें मानवीय इमोशंस को भर देते हैं, जैसे रोना, हंसना, उदास, भूखा, प्यासा आदि।
जैसे कि हम कह सकते हैं बादल हंस रहे थे, पेड़ रो रहे थे, बादल उदास लग रहे थे, फूल मुस्कुरा रहे थे। सो गाइज, आपको यहाँ पे ये ध्यान देना है कि ये जो जितनी भी नेचुरल ऑब्जेक्ट्स हैं ये कोई काम नहीं कर रहे हैं, कोई एक्टिविटीज नहीं कर रहे हैं, सिर्फ इमोशंस को बयां कर रहे हैं, ओनली जस्ट इमोशंस। अब वही Personification की अगर बात करें तो इसके एग्जाम्पल देखें तो इस, इसमें जो होता है Personification में, इसमें इमोशंस और एक्टिविटी दोनों ही हो सकते हैं। जैसे कि फ्लावर्स स्माइल, फ्लावर्स डांस। तो फ्लावर्स स्माइल यानी कि इमोशंस भी हो सकते हैं और फ्लावर्स डांस यानी कि ये एक्टिविटी है तो ये भी हो सकते हैं न, यानी कि इसमें इमोशंस और एक्टिविटीज़ दोनों हो सकती हैं, लेकिन पैथेटिक फैलेसी में ओनली इमोशंस होते हैं, कोई एक्टिविटी नहीं शामिल कर सकते हैं। Personification के एग्जाम्पल्स देख देख सकते हैं, जैसे कि इसमें हो सकता है रोना, हंसना, नाचना, खाना, सोना, दौड़ना, बात करना, ये सभी हो सकते हैं। ठीक है, इसमें इमोशंस, एक्टिविटीज दोनों शामिल कर सकते हैं, लेकिन पैथेटिक फैलेसी में ओनली इमोशंस होते हैं। इस टर्म को यानी कि पैथेटिक फैलेसी को English cultural critic John Ruskin ने कॉइनाइट किया था 1859 में अपने एक वर्क में, यानी कि मॉडर्न पेंटर्स, लेट एटीन सेंचुरी में। और ये term Burns, Blake, Wordsworth, Shelley और कीट्स सहित सभी पोएट्स के बीच इंक्लूड हुआ। वर्ड्सवर्थ ने फीलिंग के आधार पर Personification के इस प्रयोग का बहुत ही ज़्यादा समर्थन किया। आप सभी को पता होगा कि वर्ड्सवर्थ अपने वर्क्स में Personification का बहुत यूज़ किया करते थे। उन्होंने दावा किया कि वस्तुएं अपने प्रभाव को, यानी कि उनमें जो प्राप्त गुण हैं उन्हें वो प्राप्त नहीं कर पाती, बल्कि उन लोगों के दिमाग से प्राप्त होती हैं जो इससे परिचित होते हैं या प्रभावित होते हैं। कहने का मतलब यहाँ पर ये है कि ये तो देखने वाले पर निर्भर है कि उसे फूल हिलता दिखाई दे रहा है या फूल खुशी से डांस करता हुआ दिखाई दे रहा है। नेचर को अपना गुण, जो ये नेचर होती है इसको अपना गुण थोड़े पता होता है कि भाई मैं तो डांस भी करता हूँ, मैं तो हंसता भी हूँ, मुस्कुराता भी हूँ। ये तो देखने वाले की कला पर निर्भर करता है कि वो उसमें कौन सा गुण देखता है। ठीक है, तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।